नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में मेयर उपमेयर को जनता द्वारा चुने जाने वाला अध्यादेश हुआ मंजूर। इस महीने शुरू नहीं होगा पल्स पोलियो अभियान। Bihar में पहली बार होगा कोरोना का power check. बढ़ी सैलरी पाने के लिए शिक्षकों को करना पड़ सकता है इंतजार। Bihar में अभी और गिरेगा पारा। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में पहली बार होगा कोरोना का power check. राज्य में पहली बार कोरोना वायरस के शक्ति की जांच हो रही है। ये शोध Patna स्थित आईजीआईएमएस में किया जा रहा है। इसके तहत एक बड़ी टीम इस काम के लिए लगाई जा रही है, जो कि मेडिकल सुपरिटेंडेंट की देखरेख में एक एक संक्रमित मरीज पर स्टडी कर रही है। इसके तहत तीसरी लहर में वैक्सीन कोरोना पर कितनी प्रभावी हुई है और डोज पूरी नहीं करने वालों पर क्या प्रभाव पड़ा है, इसकी पड़ताल की जा रही है। साथ ही कोरोना संक्रमण से जुड़ी हर जानकारी को जुटाने का प्रयास भी किया जा रहा है। इसके तहत संस्थान में सौ से अधिक डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ पर शोध किया जा रहा है, जिनके डेटा के आधार पर एक एक संक्रमित से पूरी जानकारी ली जाएगी। बताते चले कि इस तरह का शोध किसी संस्थान द्वारा राज्य में पहली बार हो रहा है। Bihar में मेयर उपमेयर को जनता द्वारा चुने जाने वाला अध्यादेश हुआ मंजूर। Bihar के सभी नगर निगम क्षेत्र में अब आम लोग ही अपने मेयर और उपमेयर का चुनाव करेंगे। इस अध्यादेश को बीते दिन राज्यपाल फागू चौहान ने मंजूरी दे दी। बताते चले कि पंद्रह साल के बाद Bihar नगर पालिका कानून में संशोधन किया गया है, जिसके बाद अब ये अध्यादेश Bihar नगर पालिका संशोधन अध्यादेश 2022 के नाम से जाना जाएगा। आपको बता दें कि दो धाराओं में संशोधन किया गया है, साथ ही कुछ नई धाराएं भी जोड़ी गई है। आपको बताते चले कि इससे पहले मेयर और डिप्टी मेयर को चुनने का अधिकार पार्षद को था, लेकिन अब चुनाव के माध्यम से आम मतदाता ही मुख्य पार्षद से लेकर मेयर तक को चुनेंगे। इसके साथ ही अब अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा मेयर और उपमेयर को हटाने का प्रावधान भी खत्म हो गया है। यह नया संशोधन राज्य के सभी नगर निगम में लागू होगा। बताते चले कि इसी साल अप्रैल मई महीने में राज्य में नगर निकाय चुनाव होने वाले हैं, जिनमें यह नए नियम लागू रहेंगे। इस महीने शुरू नहीं होगा पल्स पोलियो अभियान। Bihar में बढ़ते कोरोना केस को लेकर इस महीने बच्चों को पोलियो टीका नहीं लगेगा। बताते चले कि राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग द्वारा दो दिन पहले ही केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय को पत्र लिखकर पल्स पोलियो टीकाकरण कार्यक्रम की तारीख बढ़ाने की मांग की गई थी, जिस पर अब केंद्र सरकार ने भी फैसला लेते हुए तारीख को आगे बढ़ा दिया है। इसके तहत देश के सभी राज्यों में इस महीने तेईस जनवरी को पल्स पोलियो अभियान शुरू नहीं होगा। इसकी तारीख बढ़ाकर अगले महीने सत्ताईस फरवरी कर दी गई है। इसके तहत नई तारीख से संबंधित पत्र सभी राज्यों को भेज दिया गया है। बताते चले कि कई राज्यों ने महामारी के मद्देनजर पोलियो टीकाकरण अभियान की तारीख बढ़ाने का अनुरोध किया था, जिसके केंद्र सरकार ने मंजूर कर लिया है। Bihar में dairy business का नया बाजार हो रहा है तैयार। विगत कुछ सालों में डेयरी के बिजनेस अच्छे खासे चल रहे हैं, जिसमें बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार भी मिल रहा है। वहीं अब इसकी मदद से एक नया कारोबार भी तैयार हो रहा है, जो कि पशुचारा और आहार का कारोबार है। राज्य में पशु आहार का फिलहाल बारह हजार करोड़ का बाजार है। खास बात यह है कि राज्य सरकार का इस पर अभी तक कोई नियंत्रण नहीं है। हालांकि बढ़ते कारोबार को देखते हुए नया मसौदा Bihar में मत्स्य और पशुपालन विभाग के द्वारा तैयार कर लिया गया है, जिसके तहत बड़ी निजी डेयरी फार्मों पर निगरानी रखने का प्राविधान किया गया है। इससे फार्मों, कारोबारी और पशुपालकों को सीधा फायदा होगा। साथ ही मछली, बकरी और मुर्गी दाना बनाने और बेचने वाली फार्मों को भी नियंत्रित रखा जा सकता है। आपको बताते चले कि Bihar में इस वक्त पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश की पच्चीस कंपनियां पशुचारा के क्षेत्र में काम कर रही है, जिस पर भी सरकार की नई नीति लागू होगी। राज्य के 1300 इंटर कॉलेज और स्कूलों की लापरवाही छात्रों पर पड़ेगी भारी। राज्य में एक फरवरी से Bihar बोर्ड इंटर की परीक्षा शुरू हो गई है, लेकिन अब तक 1300 इंटर स्तरीय स्कूलों और कॉलेजों ने परीक्षार्थियों का शुल्क Bihar बोर्ड को जमा नहीं किया है। इसको लेकर बोर्ड ने इन स्कूलों को चेतावनी दे दी है कि जल्द से जल्द परीक्षार्थियों के शुल्क को जमा करें। इसके लिए बोर्ड ने बाईस जनवरी तक का समय दिया है। बोर्ड ने साफ कहा है कि सभी परीक्षार्थियों को परीक्षा और पंजीयन शुल्क देना अनिवार्य है, इसलिए अब तक जो छात्र परीक्षा शुल्क जमा नहीं कर पाए हैं वो हर हाल में बाईस जनवरी तक जमा कर दे, वरना इसका असर छात्रों की परीक्षा पर पड़ सकता है। बढ़ी सैलरी पाने के लिए शिक्षकों को करना पड़ सकता है इंतजार। Bihar के करीब डेढ़ तीन लाख शिक्षकों और पुस्तकालयाध्यक्षों को जनवरी से फरवरी में बढ़े वेतन पाने के लिए इंतजार करना पड़ सकता है। दरअसल सॉफ्टवेयर में गड़बड़ी होने के कारण शिक्षकों का वेतन निर्धारण गलत हो गया है, जिस कारण से इन शिक्षकों को पंद्रह प्रतिशत बढ़ा वेतनमान मिलने में देरी हो सकती है। जानकारी के मुताबिक शिक्षा विभाग ने एनआईसी की मदद से विशेष सॉफ्टवेयर के माध्यम से वेतन निर्धारण की प्रक्रिया अपनाई थी, लेकिन इसमें गड़बड़ी होने से एक ही शिक्षक का वेतन दो जिले से निर्धारित हो गया था। तो वहीं किसी शिक्षक की सैलरी में तीन हजार वृद्धि होनी थी, लेकिन उसका वेतन तीन सौ बीस रुपए ही बढ़ा। वहीं कई शिक्षकों के नियुक्ति के साल भी बदल गए। जानकारी के अनुसार सभी जिलों के कुल बीस हजार से ज्यादा शिक्षकों के वेतन निर्धारण में गड़बड़ी पाई गई है। इसी भारी गड़बड़ी के कारण सही वेतन निर्धारण में वक्त लग सकता है। वहीं शिक्षा विभाग के अधिकारी इसे मामूली चूक बताकर जल्द सुधार करने की बात कर रहे हैं। अब Bihar सरकार ही उठाएगी सभी बालक और बालिका गृह के संचालन की जिम्मेदारी। Bihar में स्थित सभी बालक और बालिका गृह की जिम्मेदारी सरकार की होगी, जिसके तहत Bihar सरकार का कल्याण विभाग पहले फेज में बारह जिलों में वृहद आश्रम का निर्माण कर रही है। इसके तहत अब सभी अनाथ या बेघर बच्चे इस सरकारी वृहद आश्रय में ही रहेंगे, जहां रहने, खाने, स्किल सिखाने आदि हर तरह की सुविधा होगी। वहीं इस कड़ी में धीरे धीरे सभी एनजीओ और निजी संचालकों से बालक और बालिका गृह को वापस ले लिया जाएगा। बताते चले कि फिलहाल Patna, सिवान, मुजफ्फरपुर, वैशाली, गोपालगंज, बक्सर, गया, भागलपुर, पूर्णिया, भोजपुर, शिवहर, गोपालगंज में कुल पाँच सौ करोड़ के खर्च से वृहद गृह का निर्माण हो रहा है। एक आश्रय पांच एकड़ का होगा, जिसमें सौ लड़के और लड़कियों को रखा जाएगा। Makar sakranti पर Patna समेत कई जिलों के गंगा घाट दिखे सुनसान। Bihar में धूमधाम से मनाए जाने वाले त्योहार Makar sakranti आज सादगी के साथ अपने अपने घरों में मनाई गई। तीसरी लहर के प्रकोप में से इस बार तमाम गंगा घाटों पर प्रशासन की सख्ती रही, जिस कारण से गंगा घाटों पर लगने वाली रौनक ना के बराबर दिखी। बताते चले कि Makar sakranti पर गंगा स्नान का काफी महत्व है और लोग अहले सुबह से ही गंगा समेत अन्य नदियों में नहाने के बाद दही चूड़ा का त्योहार मनाते हैं। लेकिन इस बार प्रशासन ने सामूहिक गंगा स्नान पर रोक लगा दी थी। इसको लेकर राजधानी Patna में बीते दिन ही जिले के डीएम और एसपी ने सभी अधिकारियों को निर्देश का पालन करवाने का जिम्मा दिया था, जिसके कारण Patna के तमाम घाटों पर सुबह सुबह ही प्रशासन की सख्ती दिखी। इस वजह से आम तमाम आज तमाम गंगा घाट सुनसान दिखे। Bihar में अभी और गिरेगा पारा। सूबे में अभी सर्दी का सितम बरकरार रहने वाला है। आगे तापमान में और गिरावट हो सकती है, जिससे ठंड बढ़ने के आसार है। वहीं दिन के समय देर तक कोहरे की मोटी चादर छाई रहेगी। मौसम विज्ञान केंद्र Patna के वैज्ञानिकों ने जानकारी दी है, जिसके तहत राज्य के विभिन्न हिस्सों में अगले दो दिनों तक मौसम शुष्क बने रहने के साथ ही दिन में घना कोहरा छाए रहने की संभावना है। जानकारी के मुताबिक राज्य भर में सतह से एक दशमलव पांच किलोमीटर ऊपर तक पछुआ और उत्तर प्रवाह अगले दो दिनों तक बहने की संभावना है, जिनके प्रभाव से रात के तापमान में अगले दो दिनों तक दो से तीन डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट का पूर्वानुमान है। वहीं अगर हम बीते दिन के टेम्परेचर की बात करें तो सबसे कम न्यूनतम तापमान नौ दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस जीरादेई सिवान में और सर्वाधिक अधिकतम तापमान चौबीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस सीतामढ़ी में दर्ज हुई। वहीं दक्षिणी Bihar में भी कई जगहों पर ओला गिरने की खबर आई है। CM Nitish ने Makar sakranti और लोहड़ी पर दिया बधाई संदेश। देश भर में आज अलग अलग क्षेत्रों में सूर्य के मकर राशि में प्रवेश करने की खुशियां मनाई जा रही है। Bihar और आसपास के क्षेत्रों में Makar sakranti की धूम है। वहीं पंजाब का प्रमुख त्योहार लोहड़ी भी आज मनाया जा रहा है। इस मौके पर CM Nitish कुमार ने सभी को Makar sakranti और लोहड़ी की शुभकामनाएं दी है। सीएम ने Bihar की जनता के नाम जारी किए अपने संदेश पत्र में लिखा कि Makar sakranti और लोहड़ी का पर्व लोगों के लिए सुख, शांति और समृद्धि लाएगा। दोनों पर्वों का सांस्कृतिक महत्व है। लोग इन पर्वों को हर्षोल्लास, पारस्परिक स्नेह और सौहार्द के साथ मनाएं। सीएम ने साथ ही कहा कि आज के दिन दही, चूड़ा, तिलकुट खाते और खिलाते हैं, जिससे प्रेम और सद्भाव बढ़ता है। वहीं दूसरी तरफ कोरोना महामारी से सावधानी बरतने की भी लोगों से अपील की गई है। संदेश पत्र में भी सीएम ने लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क के प्रयोग को आवश्यक रूप से करने की अपील की है। Bihar में लॉकडाउन नहीं लगने देंगे पप्पू यादव। सूबे में कोरोना केसों में सूबे में कोरोना के मामलों में चौगुनी रफ्तार से वृद्धि हो रही है। 21 जनवरी तक कुछ प्रतिबंध लगाए गए हैं। बावजूद इसके ताजा आंकड़ों में राज्य भर से 6000 से ज्यादा मामले आए हैं। ऐसे में एक बार फिर से लॉकडाउन होने का डर सता रहा है। लेकिन लॉकडाउन को लेकर जा प्रमुख पप्पू यादव ने बड़ा बयान दिया है। इसके तहत सहरसा में पप्पू यादव ने मीडिया के सामने दावा किया है कि वो Bihar में इस बार लॉकडाउन लगाने नहीं देंगे। उन्होंने कहा कि Bihar में अगर लॉकडाउन लगा तो वो उसका विरोध करेंगे। इसी के पीछे की वजह बताते हुए उन्होंने कहा कि लॉकडाउन से मजदूरों के सामने रोजगार का संकट हो जाता है। इसके साथ ही लोगों को कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है, इसलिए वो इसका विरोध करेंगे। इस दौरान इस दौरान पप्पू यादव ने WHO पर भी सवाल उठाया, कोरोना को मानने से ही इनकार कर दिया। चार फेज में होगी NEET यूजी की काउंसलिंग। लंबे इंतजार के बाद बीते देर रात NEET यूजी काउंसलिंग 2021 का विस्तृत शेड्यूल जारी किया गया, जिसके तहत चार फेज में पूरी प्रक्रिया होगी, जिसके तहत काउंसलिंग की रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया 19 से 24 जनवरी तक चलेगी। इस दौरान छात्र मेडिकल और डेंटल कॉलेज को चॉइस भरेंगे। साथ ही छात्रों को निर्धारित फीस भी इसी दौरान भरना होगा, जिसे ऑनलाइन मोड से ही जमा करना पड़ेगा। वहीं इसके बाद 24 जनवरी को चॉइस लॉकिंग होगी। उसके बाद 27 से 28 जनवरी को सीट अलॉटमेंट प्रोसेस संपन्न होगा, जिसके बाद अंत में चयनित छात्रों को उनतीस जनवरी को सीट अलॉटमेंट लेटर जारी कर दिया जाएगा। बताते चले कि यह पूरी प्रक्रिया एमसीसी की वेबसाइट पर ऑनलाइन होगी। आपको यह भी बता दें कि छात्रों को तीस जनवरी से लेकर चार फरवरी तक अलॉट हुए कॉलेज में अपने दस्तावेजों और फीस के साथ रिपोर्टिंग कर दाखिला ले लेना होगा। बताते चले कि छात्र देश में एमबीबीएस और समकक्ष सीटों पर इसके तहत एडमिशन ले सकते हैं। Patna में Nuruddin Ghat से Dharamshala Ghat के बीच एलिवेटेड रोड के लिए टेंडर जारी। राजधानी Patna में गंगा नदी पर Nuruddin Ghat से Dharamshala Ghat के बीच एलिवेटेड रोड बनाने के लिए Bihar राज्य पथ विकास निगम ने टेंडर जारी कर दिया है, जिसके तहत नए सिरे से टेंडर जारी करते हुए सात सौ दिन के अंदर ही इसे बनाने का लक्ष्य रखा गया है। कुल दूरी दो दशमलव नौ किलोमीटर वाला एलिवेटेड रोड चार लेन का होगा। बताते चले कि ये रोड मुंबई में स्थित एलिवेटेड रोड की तर्ज पर बनाया जाना है। साथ ही पटना साहिब से मालसलामी के बीच गुजरने वाली रेल ट्रैक पर सड़क बनाने और गंगापथ से दीदारगंज आरओबी से जुड़ने वाली सड़क को भी चार लेन बनाने के लिए टेंडर निकाला गया है। इन परियोजनाओं को पूरा करने में पाँच करोड़ रुपए खर्च होंगे। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह हुए कोरोना पॉजिटिव। Bihar के सियासी महकमे के एक और नेता कोरोना संक्रमित हो गए हैं। जानकारी के मुताबिक इस बार केंद्रीय पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह कोरोना पॉजिटिव हो गए। इस बात की जानकारी उन्होंने खुद अपने ट्विटर हैंडल पर ट्वीट करके दी है। उन्होंने बताया है कि शुरुआती लक्षण को देखते हुए उन्होंने अपना टेस्ट करवाया, जिसके बाद उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, जिसके बाद से ही उन्होंने खुद को आइसोलेट करके खुद होम क्वारंटीन में चले गए हैं। साथ ही उन्होंने सभी लोगों से अनुरोध किया है कि जो भी उनके संपर्क में आए हैं वो खुद को आइसोलेट करके अपना टेस्ट करवाएं। आपको बता दें कि बीते दिन ही विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा भी पॉजिटिव पाए गए हैं। इसके अलावा राज्य के कई नेता और मंत्री भी संक्रमित हुए हैं। खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी कोरोना पॉजिटिव है। ऐसे में आम लोगों को विशेष सतर्कता रखने की जरूरत है। गौतम गंभीर ने की कप्तान कोहली की आलोचना। पूर्व क्रिकेटर गौतम गंभीर ने केपटाउन टेस्ट की कप्तानी कर रहे कप्तान विराट कोहली की आलोचना की है। दरअसल बीते दिन केपटाउन में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ चल रहे तीसरे टेस्ट के दौरान डीआरएस फैसले पर विवाद हो गया, जिस पर कोहली ने अपनी प्रतिक्रिया दी थी। वहीं अब इसको लेकर पूर्व भारतीय सलामी बल्लेबाज गंभीर ने कहा कि कोहली की प्रतिक्रिया अपरिपक्वता को दिखाती है। उन्होंने कहा कि तकनीक आपके हाथ में नहीं होती है। आपको बता दें कि बीते दिन दक्षिण अफ्रीका के कप्तान डीन एल्गर ने केपटाउन टेस्ट की चौथी पारी में एलबीडब्ल्यू के खिलाफ रिव्यू लिया और बच गए। यह घटना पारी के 21वें ओवर में हुई थी, जो रविचंद्रन अश्विन ने फेंका था। वहीं इस फैसले से कोहली, अश्विन और केएल राहुल इतने नाखुश थे कि उन्होंने स्टंप माइक पर भड़ास निकाल दी थी। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है अप्पू सिंह, मिन्नत आलम, अविनाश कुमार, अजीत कुमार, राजी अहमद, नेहा सिंह, अभिनव, मनीष कुमार, मोहम्मद आजाद, रुपेश कुमार, मोहम्मद अजमेर, राजीव झा, प्रीति कुमारी। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार आपके घरों में आज Makar sakranti का त्योहार किस तरह से मनाया गया? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।